हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके vivo के Y200 मोबाइल में जो है fingerprint screen lock लगा सकते हो, जिससे कि आप जैसे ही fingerprint दोगे तो आपका जो फोन है वो अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए आज के इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको भी आपके vivo के Y200 मोबाइल में fingerprint screen lock लगाना है तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपका जो मोबाइल है उसमें यहाँ पर आपको सेटिंग के ऐप को ओपन कर देना है। अब जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी आपको बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई दे रही होगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है और जैसे आप स्क्रॉल करते हो तो वीडियो के नीचे की तरफ आपको एक लाइक का बटन दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है। अब आपको और नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि होगा सिक्योरिटी का। तो कुछ इस तरीके से सिक्योरिटी लिखा होगा, आप देख सकते हो। आपको सिंपली इस सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब सिक्योरिटी पे क्लिक करने पर आप देख सकते हो और भी बहुत से ऑप्शन हमें दिखाई दे रहे हैं। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा screen lock का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन होगा। तो देखो अभी हमें लगाना तो fingerprint है, लेकिन अगर आपको fingerprint lock लगाना है तो उससे पहले आपके फ़ोन में कोई screen lock लगा हुआ होना चाहिए। तो वो चाहे पिन लॉक हो या फिर पैटर्न लॉक हो या फिर कोई भी लॉक हो। तो आपको क्या करना है, आप fingerprint पे क्लिक करके भी सेट कर सकते हो। तो आपको fingerprint जो लिखा है इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप fingerprint पे क्लिक करोगे तो देखो अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि fingerprint plus pin, fingerprint plus password, fingerprint plus pattern. तो अभी देखो, अभी अगर आपको fingerprint lock के साथ पैटर्न लॉक लगाना होगा तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपको पिन लॉक लगाना है तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो हम क्या करते हैं, हम इस पर क्लिक कर सकते हैं जिससे कि हमारे फ़ोन में पिन लॉक लगेगा, लेकिन हमें fingerprint से अपना फ़ोन अनलॉक करना होगा। ओके, अब आपको एक बार क्या करना है, to use fingerprint set pin. तो अभी आपको क्या करना है, एक पिन लॉक को सेट कर देना है। यहाँ पर वन टू थ्री फोर आप कुछ भी सेट कर सकते हो। फिलहाल के लिए हम one two three four enter कर देते हैं। अभी आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अभी आपको फिर एक बार वही पासवर्ड को एंटर करना है जो कि आपको सेट करना है और आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो लॉक स्क्रीन का ऑप्शन हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर आपको यहाँ पर आपके जब आपका फ़ोन लॉक होगा तो आपको नोटिफिकेशन दिखानी होगी तो फिर आपको शो ऑल नोटिफिकेशन करना है, और नहीं दिखानी होगी तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप फाइनली देख सकते हो सेट अप योर fingerprint. इसका मतलब है कि अभी हमें fingerprint lock सेट करना है। तो fingerprint lock सेट करने के लिए क्या करना होगा आपको, स्टार्ट एनरोलमेंट, आपको नीचे की तरफ कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो प्लेस योर फिंगर। तो अभी आपको क्या करना है, आपके vivo के Y200 मोबाइल में यहाँ पर fingerprint सेंसर आता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो ना एग्जैक्टली यहाँ पर आपको आपका फिंगर देना है। जैसे आप fingerprint दे दोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपका जो fingerprint है वो थोड़ा थोड़ा ऐड होते जाएगा। तो आपको ऐसे हाथ रखना है, हटाना है, मतलब कि अंगूठा रखना है, हटाना है, फिर कोई भी फिंगर आप रख सकते हो।
तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है फिंगर रखना है, हटाना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है आपके फिंगरप्रिंट्स ऐड होते जाएंगे और जैसे हंड्रेड परसेंट fingerprint ऐड हो जाएगी तो आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, fingerprint एडेड। अब आपको क्या करना है, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारे vivo के Y200 मोबाइल में fingerprint lock लग चुका है। तो अब जैसे मैं अपने फ़ोन को ऑफ करता हूँ और यहाँ पर फिंगरप्रिंट देता हूँ तो हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। तो कुछ ऐसे ही आप भी आपके किसी भी vivo के Y200 में fingerprint lock लगा सकते हो। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.